हेलो दोस्तों स्वागाता आपका इस वीडियो में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बिहार तक्निकी सेवा आयोग BTSC JEE के बारे में जिसमें हम लोग डिसकस करने वाले हैं फाइनल कट अपका एक्सपेक्टेड क्यार रहने वाले हैं साथ ही कब तक आपके रिजल्ट आ आपका है वह 12 अगस्त को ही समापत होने जा रहे हैं तो आपको छाठा दे होगा कॉंसलिंग का पांच दे कंटिन्यू हो गया है कॉंसलिंग का तो हम इसमें आपको कट अपका एक्सपेक्टेड में बताने वाले हैं साथ ही हम बताएंगे आपका कि रिजल्ट क्या 20-25 में आ जाएंगे या कब तक जोइनिंग करवाएंगे यह सारी बाते हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो चलिए हम लोग इस वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको सारे चीजों का क्लियरली पता चल सके तो च उसी का सबस्या हो सकता है थोड़ा सा वाईरियेशन देखने को मिल सकते तो उसी हम डिसकस्स करने वाले चलिए आपको कट अपक के रिकार्डिंग आपका जो फिछले घर भी दिखाके हम आपको फाईनल कट अपके वारे में डिसकस्ट करते हैं तो हम इसमें आप देख सकते हैं कि जो 60% वाले अभ्यारती थे उनका तो cut-up vary करेगा इन्हें वही cut-up रने वाले हैं जो की गौर्मेंट कॉले से नहीं आते हैं तो उसका जो cut-up थे वो 75.64 गया था उसका बाद महिला का ये cut-up है ये general वाले के थे जो 60% में आते थे और उसका cut-up भायरी नहीं करने वाले हैं और यदि हम बात करें 40% वालों के तो 40% में आपका 13.16 है उसके बाद ये तो समान केटेगोरी का है और आप SCST OBC सारे देख सकते हैं तो इसके बाद हम यदि कहें 40% में क्या 40% में variation देखने को मिल सकता है या नहीं मिलेगा तो इसमें हम बात करें तो बहुत सारे student से हमने वहां जाके देखे कि कितना आपका percentage बन रहा है जो अभी counseling करा रहा है तो उसमें जो प्राइवेट वाले जो है बिहार से जो किया है जिनको counseling के लिए बुलाया गया उसमें average यदि हम बात करें तो average 70% 70-72% ही है student को रहा है marking 70-72% के बीच में ही उसका average percentage हम का सकते हैं कि रहा है क्योंकि हमने बहुत पांच students से हमने वहां पर बात किये तो सारे के इसी के मतलब अंतरगात थे और एक ने तो बोला कि मेरा दोस्त को पता भी नहीं चला कि कव counseling का date आया था तो इस तरह से बहुत ज़्यादा missing भी हो रहा है तो इसमें इसे भी 40% में बहुत ज़्यादा भाईरी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि इससे पहले भी जिनको लिया गया था उनको 72% 70% और 65% इसके regarding था ही वह जनरल वाले की हम बात कर रहे हैं तो इसमें हम अगर में नहीं बात करें तो 40% में थोरा मतलब variation देखनों को मिलेंगे तो इन बहुत ज़्यादा नहीं क्योंकि कुछ student फरजी भी निकला है तो हम इतना का सकते हैं उसके बाद इसमें जो एड किये जा रहा है उसका भी percentile बहुत ज़्यादे नहीं है वैसे पहले लग रहा नहीं है उनसे कम भी है बहुत सारे को तो इसमें आपको चिलता करने की ज़रत नहीं है और आपका final result है उसके regarding हम आपको next video में भी बताएंगे वैसे जयदा अनुमानित है कि आपका result 20-25 अगस्त की बीच में जारी कर सकता है तो इसमें हम mainly जो जो इसका exact date है जो कब तक आ सक सकते हैं उस पर भी हम discuss करेंगे और joining के बारे में बताएंगे कि कब तक join करवा सकता है तो चलिए हम मिलेंगे आप आपसे next video में तो अभी तक लिए इतना है और यह तो civil वाले के cut up थे और यदि हम mechanical वाले की बात करें तो mechanical वाले की देख सकते हैं कि 76 point general में थे जो 60% में आते और मेला का 60.33 तो 60% वाले अभी आर्थी जो है उनको तो variation होगा इने वही रहने वाले हैं तो इसके लिए उसको तो कोई दिक्कती ने है 40% में हम करें उसमें भी बहुत ज्यादा बदलाव नहीं होंगे क्योंकि private बाले को भी बहुत ज्यादा marking भी नहीं है और उसके बाद जितने भी अभ्यारती को एड किये जा रहा है उसमें से कुछ भी धैरती जो पाले सेलेक्टेट है उसमें जो फारजी निकले है उसको निकाला भी जाएगा इस तिकारी हम इस बेसिस पर हम कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा आपको variation देखने को नहीं मिलेंगे तो आप सियो क्या है उसमें आप कर सकते हैं पहुत कर सकते हैं कर दो को नहीं मिलेंगे जाएग जाएगार सकते हैं